Assalam o alaikum, मैं seemabhaider and welcome back to my YouTube channel. तो आज की वीडियो थोड़ी सी डिफरेंट होने वाली है। मेरी एक बहुत ही प्यारी से सब्सक्राइबर हैं, उनकी फरमाइश पर मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो वो काफ़ी टाइम से मुझसे रिक्वेस्ट कर रही थी कि अपनी gloves की collection मैं आपके साथ शेयर करूँ, तो आज वही शेयर करूँगी। तो ये एक gloves जो मैंने वेयर किए हुए हैं, ये ब्लैक कलर के gloves हैं जो मैं सबसे ज़्यादा वेयर करती हूँ। तकरीबन हर ट्यूटोरियल में मैंने ये वेयर किया हुआ होता है। तो ये जर्सी मटेरियल होता है gloves का, बड़ा सॉफ्ट सा, स्ट्रेचेबल, और इसकी पैकेजिंग कुछ इस तरह से होती है। ये मैं आपको ओपन करके भी दिखा देती हूँ। तो हार्ड शीट जो होती है उसकी कट करके जो है हैंड्स के शेप में उसकी कटिंग की हुई होती है और फिर उस पर ये जो है gloves रैप किए हुए होते हैं इस तरह से। ये देखें, इस तरह से कुछ पैकेजिंग होती है इसकी। अब मैं ये निकाल के दिखाती हूँ आपको। तो ये इसका दूसरा कलर है, एक ब्लैक मैंने वेयर किए हुए हैं, अब ये भी वेयर करके दिखाती हूँ आपको। क्योंकि स्किन कलर का लाइट सा शेड है, लेमन ऑफ वाइट सा कुछ मिक्स सा इसका शेड है। तो अक्सर ड्रेसेस के साथ मैं इन्हें वेयर करती हूँ। ये देखें, इसके थर्टीन इंचेस लॉन्ग होते हैं, ये सारे एक ही साइज़ के होते हैं और इनकी लेंथ कुछ यहाँ तक आती है। तो ये इस तरह से एक ब्लैक दिखा दिया मैंने आपको और एक ये स्किन कलर का लाइट कलर दिखा दिया। अब मैं एक और कलर दिखाती हूँ, ये भी स्किन कलर का है, ये थोड़ा डार्क शेड में है। समटाइम्स मैं ये वेयर करती हूँ इस तरह से, ये भी वेयर करके दिखा देती हूँ मैं आपको। और इस पे ये एम्ब्रॉयडर्ड जो है बंच बने हुए होते हैं, फ्लावर बना हुआ है छोटा सा। तो समटाइम्स मैं ये अंदर की साइड पे भी पहन लेती हूँ, मतलब इन साइड मैं फ्लावर कर देती हूँ और अपर साइड पे जो है प्लेन। तो ये इस तरह से दोनों gloves देख लें। अब ये भी चेंज करके दिखाती हूँ मैं आपको। अब बारी आती है इसके बाद, ये देखें इस तरह से आराम से उतार लिए जाते हैं। अब ये मैं सबसे फेवरेट अपने वाइट कलर के gloves दिखाऊंगी, जो मेरे सबसे ज़्यादा फेवरेट हैं और अक्सर ड्रेसेस के साथ मैं इन्हें वेयर करती हूँ। ख़ास तौर पे वाइट के साथ मैं वेयर करती हूँ। वाइट मेरा वैसे भी फेवरेट कलर है, तो अक्सर मैं वाइट अबाई के साथ इसे वेयर करती हूँ। तो ये इस तरह से इसकी भी पैकेजिंग सेम है और बहुत ही चीप रेट पर ये किसी भी लोकल मार्केट से मिल जाते हैं, तो आप भी आसानी से ले सकते हैं। इस तरह से वेयर करके इसकी लुक कुछ इस तरह से आती है, ये देखें।
कितने खूबसूरत लग रहे हैं, बड़े एलिगेंट सा कलर है इसका। ये देखें, इसी तरह से इस पर भी एम्ब्रॉयडर्ड फ्लावर बना हुआ है और लेंथ सेम उसकी भी थर्टीन इंचज़ है। तो और मेरे सबसे ज़्यादा फेवरेट यही वाले gloves हैं। तो अब gloves की आ, सारी collection दिखा दी, मेरे पास फ़िलहाल यही कलर है और वाइट कलर को आप डाई भी करवा सकते हैं। अब बारी आती है स्लीव्स की, तो इस तरह से एक sleeves में ये मैंने वेयर किए हुए हैं। इस तरह से sleeves भी आती हैं जिनकी Wrist से लेकर जो है आर्म तक आप इसे वेयर कर सकते हैं। तो आप जो है छोटी sleeves पहनी हुई है अपने ड्रेस की या फिर लूज़ sleeves हो तो उसे आप कवर करने के लिए कि आपके हाथ नज़र ना आए, तो ये इस तरह से आप gloves के ऊपर वेयर कर सकते हैं। और ये एक दूसरी sleeves मैं ब्लैक में ही दिखा रही हूँ आपको। एक तो मैंने प्लेन वेयर की हुई है और ये थोड़ी एम्ब्रॉयडर्ड है डिज़ाइन वाली। ये इस तरह से ये भी स्ट्रेचेबल होती है और बड़ी कंफर्टेबल है, बड़े सॉफ्ट सा मटेरियल होता है इसका। इस तरह से स्ट्रेचेबल है और इसका साइज़ भी thirteen inches half thirteen to thirteen point five inches तक होता है। बट ये स्ट्रेचेबल होते हैं तो इसे आप जो है थोड़ा ऊपर तक स्ट्रेच करके ले जा सकते हैं। इस तरह से ये मैं आपको वेयर करके दिखा रही हूँ, इतने ऊपर तक ये आपके हैंड्स कवर कर देता है। तो कभी आपने छोटी sleeves पहनी हुई हो या लूज sleeves पहनी हुई हो तो आप इसे वेयर करके अपने हाथ कवर कर सकते हैं। और इसका जो आगे बॉर्डर सा बना हुआ है बड़ा खूबसूरत लगता है वेयर करने के बाद। तो इस तरह से मेरे पास दो तीन कलर्स के हैं। ये मैंने ब्लैक आपको दो शो करवा दिए, एक मैंने वेयर किए हुए थे, एक अभी दिखाया और एक ये पर्पल कलर का है। तो ये भी कुछ इस तरह की पैकेजिंग में आता है, हार्ड शीट के साथ रैप किया हुआ। तो ये मेरे पर्पल कलर के हैं, डार्क पर्पल कलर के। इसके अलावा मेरे पास स्किन कलर भी मौजूद है, वो अभी मुझे मिल नहीं रहे वरना वो भी आपको शो करवाती। तो इस तरह से पर्पल कलर के हैं, ये भी बड़े खूबसूरत हैं। उसमें काफ़ी सारे कलर्स आते हैं, red colour, blue colour, green colour, but फ़िलहाल मेरे पास यही अवेलेबल है तो मैं ये आपको शो करवा रही हूँ। देखें कितना स्ट्रेचेबल, बड़ा सॉफ्ट सा मटेरियल है, बहुत ही कंफर्टेबल लगता है और बहुत ही आसानी हो जाती है, आपके हैंड्स जो है कवर हो जाते हैं। लूज sleeves और छोटी sleeves के बावजूद भी आप इसे वेयर करके अपने हाथ कवर कर सकते हैं। तो ये थी सारी मेरी gloves की और sleeves की collection. तो उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। और अब मैं आपको अपने socks के collection दिखाती हूँ जो कि मैं समर्स में वेयर करती हूँ। कहाँ गए, मिल नहीं रहे <laughs> और ये मिल गए। तो ये इस तरह के socks हैं, ये मैं समर्स में वेयर करती हूँ। बड़ा कंफर्टेबल सा सॉफ्ट सा जर्सी का मटेरियल है इसका भी। और ये स्ट्रेट ट्यूब socks हैं जो कि क्वार्टर साइज़ में है।
तो समर्स में बड़े कंफर्टेबल रहते हैं और ये दूसरे इसी के इस तरह के हैं, थोड़ा सा इसमें प्रिंट किया हुआ है और ये आप स्लीपर्स के साथ भी आसानी से वेयर कर लेते हैं क्योंकि ये टो के पास से इसमें कट दिया हुआ है जो कि स्लीपर्स के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। तो ये हो गई मेरे समर्स की Socks की collection भी। और अब मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से मैं अपनी not pins को सेव रखती हूँ। तो ये एक Wrist watch का aempty box है जो कि हर घर में ही मौजूद होता होगा यकीनन। तो ये इसके अंदर ये जो छोटा सा cushion होता है इसके अंदर मैंने सारी पिन्स लगाई हुई हैं छोटे बड़े साइज़ की, हर साइज़ की हर कलर्स की पिन है इसमें। और मैं यूज़ करने के बाद वापस इसमें अटैच करती हूँ cushion के साथ और फिर इसे कवर करके रख देती हूँ। तो ये मेरा DIY box मुझे घर से ही मिल गया पिन्स के लिए। तो इस तरह से मेरी पिन्स सेव रहती हैं, गुम भी नहीं होती और मुझे ढूंढनी नहीं पड़ती। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अब जाने से पहले एक छोटा सा काम कर लें कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर दें, साथ ही bell icon भी प्रेस कर दें और मेरी वीडियो को like और शेयर करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक नए आइडिया के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।